नमस्कार, Today Bihar News और टुडे हिंदुस्तान के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ प्रकाश सिंह। बिहार में विधानसभा की दो सीटों पर उपचुनाव को लेकर वोटिंग खत्म हो गए हैं और अब बात सीधे महा एग्जिट पोल की करने जा रहे हैं हम। बिहार में विधानसभा के दो सीटों पर उपचुनाव थे और वोटिंग शाम को छह बजे खत्म हो गए हैं। बिहार के Gopalganj और Mokama में उपचुनाव को लेकर जनता ने खूब अपने मतों का इस्तेमाल किया है और इसके बाद अब सीधे एग्जिट पोल की बात करेंगे कि कौन Gopalganj जीत रहा है और कौन Mokama. क्या इस बार अनंत सिंह का किला फतह बीजेपी कर पाएगी या फिर भाजपा का किला फतह Gopalganj में Tejashwi Yadav की आरजेडी कर देगी? इन तमाम चीजों को लेकर आज एग्जिट पोल में बातें होगी, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि Gopalganj और Mokama की जनता ने आज जो उपचुनाव के लिए वोटिंग हुए हैं उसमें जो वोट किया है उसके आंकड़ों की बात कर लेते हैं हम। देखिए, 101 Gopalganj विधानसभा सीट पर इक्यावन दशमलव चार आठ परसेंट वोटिंग हुए हैं शाम के छह बजे तक और Mokama में तिरपन दशमलव चार पांच यानी कुल वोटिंग जो है बावन दशमलव तीन आठ परसेंट हुए हैं बिहार में विधानसभा के दो सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर। देखिए, इस उपचुनाव को लेकर वोटिंग खत्म हो गए हैं, लेकिन मुकाबलों की बात करें तो लड़ाई बेहद ही टसन वाली थी और महागठबंधन के लिए, Tejashwi Yadav के लिए, नीतीश कुमार के लिए यह उपचुनाव एक लिटमस टेस्ट था। आप इस वजह से समझ सकते हैं कि बीजेपी से अलग होने के बाद जब बात बिहार में मिशन 24 को लेकर हो रही हो तब नीतीश कुमार चुनावी मैदान में नहीं उतरे, लेकिन Tejashwi Yadav ने पूरा माहौल बना दिया। लेकिन आज जब वोटिंग हुए, किन मुद्दों पर लोगों ने वोट किया है, इसकी भी चर्चा होनी चाहिए। ये महागठबंधन के लिए मुकाबला एक बहुत बड़ी चुनौती थी, क्योंकि बिहार में जब बीजेपी का सुफरा साफ करने की बात आप कर रहे हो, जब बिहार से बीजेपी को खदेड़ने की बात कर रहे हो, जब नरेंद्र मोदी की कुर्सी हिलाने की बात कर रहे हो, तो जाहिर सी बात है कि बिहार में 40 लोकसभा सीट है और उससे पहले बिहार में विधानसभा के इन दो सीटों पर उपचुनाव है और इस उपचुनाव को जीतने के लिए आपको पसीने बहाने होंगे। Tejashwi Yadav हालाँकि लास्ट लास्ट तक मैदान में दिखे और मैदान में उतरकर उन्होंने पसीना बहाया भी, Mokama भी गए, Gopalganj भी गए। लेकिन आज जब एग्जिट पोल की हम बातें कर रहे हैं, चुनाव के बाद कर रहे हैं, लोगों ने किन मुद्दों पर वोट किया, लेकिन इससे पहले आपको यह जानना जरूरी है कि ये जो चुनाव थे, ये चुनाव किस दल ने किन मुद्दों पर लड़ा। देखिए, आरजेडी जो चुनावी मैदान में उतरी, आरजेडी का मुद्दा विकास का था। आरजेडी ने कहा कि हम विकास के नाम पर वोट मांग रहे हैं, नीतीश कुमार के विकास के नाम पर वोट मांग रहे हैं, साथ ही रोजगार के नाम पर वोट मांग रहे हैं। देखिए, Tejashwi Yadav उप मुख्यमंत्री बनने के बाद से ही वो पढ़ाई, कमाई, दवाई, सिंचाई, सुनवाई और कार्रवाई वाली सरकार की बात भी कर रहे हैं और चुनाव से पहले भी वो करते रहे। और अब जब बिहार में उनकी सरकार बन गई है तो वो नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं और Gopalganj के जनता के बीच जाकर भी, Mokama के जनता के बीच जाकर भी तेजस्वी यही बातें बता रहे थे कि कैसे हम बिहार को बदलने के लिए काम कर रहे हैं, कैसे हम युवाओं को नौकरी देने के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन दूसरी ओर मुकाबला जिससे था, भारतीय जनता पार्टी से जो मुकाबला था, इस मुकाबले की बात करें तो बीजेपी ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के विकास के नाम पर वोट मांगा और चेहरा बिहार में किसी नेता को नहीं बनाया गया। आपने तो कई दफे देखा होगा, बिहार में बीजेपी के पास चेहरे कई हैं, लेकिन भाजपा किसी चेहरे के बल पर, किसी चेहरे के दम बूथ पर, बलबूते पर वो बिहार के चुनावी मैदान में नहीं उतरती है। हाँ, उत्तर प्रदेश की जब बारी होती है तो उत्तर प्रदेश में आपने देखा होगा पहली बार भी ऐसे ही भाजपा ने लड़ा नरेंद्र मोदी के नाम पर और दूसरी बार योगी आदित्यनाथ के नाम पर। लेकिन बिहार का जो ये चुनाव हुआ ये राम के नाम पर हुआ, भगवान के नाम पर हुआ, जो भाजपा ने लड़ा। हालाँकि ए टू जेड की बात Tejashwi Yadav ने की, तो शुरुआत Gopalganj से करते हैं। Gopalganj की जनता के बीच भी हम गए थे, Gopalganj की जनता से जानने गए थे कि इस बार उनका रुझान क्या कहता है, इस बार उन्होंने क्या कुछ मुद्दों पर वोट किए हैं, क्या कुछ मुद्दे चुने हैं। देखिए, Gopalganj से भारतीय जनता पार्टी की ओर से कुसुम देवी चुनावी मैदान में थी। स्वर्गीय सुभाष सिंह की पत्नी है कुसुम सिंह और स्वर्गीय सुभाष सिंह, सुभाष सिंह के बारे में आप जान रहे हैं, वो बिहार सरकार के मंत्री भी रहे और Gopalganj से लगातार वो एमएलए रहे और उनकी जीत हर बार होती थी। इस बार जो लोगों ने वोट किए हैं, इस बार Gopalganj में फैक्टर Tejashwi Yadav का भी आ गया। देखिए, लालू यादव के समीकरण के बारे में हर कोई जानता है कि लालू यादव का MY समीकरण है, लेकिन तेजस्वी कभी भूमाई कर देते हैं, कभी ए टू जेड कर देते हैं, कभी वो बीजेपी के कोर वोटरों को साधने की ऐसी कोशिश करते हैं जिसमें वो सक्सेस भी दिखते हैं। और ये जानना हो तो आप सबसे पहले याद कीजिए तारापुर विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव के बाद की, वहाँ पर Tejashwi Yadav ने वैसे उम्मीदवार को उतारा और नतीजा यह आया कि Tejashwi Yadav की पार्टी के जो वोटिंग वोट मिले उस परसेंटेज में काफी वृद्धि हुई। और तब Tejashwi Yadav ने भी कहा था कि वैसे समाज के लोगों ने भी हमारा साथ दिया। और Mokama में जब उपचुनाव हुए तो Mokama में Tejashwi Yadav पूरी रणनीति के साथ उतरे और उन्होंने नीलम देवी को उतारा, लेकिन Gopalganj में Tejashwi Yadav ने वहाँ वैसे कार्ड खेल दिया। भाजपा के लिए बड़ी चुनौती Tejashwi Yadav ने मोहन गुप्ता को मैदान में उतार कर ला दी। लेकिन हां, Tejashwi Yadav के कैंडिडेट के भी खिलाफ वहाँ पर रणनीति से उनके मामा उतर गए। Tejashwi Yadav के मामा साधु यादव ने अपनी पत्नी इंदिरा यादव को चुनावी मैदान में भाजपा के टिकट से उतार दिया। बेहद ही दिलचस्प मुकाबला रहा। आज Gopalganj की जनता ने जो वोट किया है, बावन दशमलव चार पांच फ़ीसदी जो वोटिंग हुए हैं गोपालगंज में, वो वोटिंग का आंकड़ा भी बता रहा है कि इस बार थोड़ी सी वोटिंग कम ज़रूर हुई है, लेकिन लोगों ने जिन मुद्दों पर वोट किया है, खास तौर पर इस बार आरजेडी की बल्ले बल्ले होने वाली है गोपालगंज में। हाँ, साधु यादव लड़ाई से बाहर कभी हो चुके हैं। आप इस चीज़ को भी नोट कर लीजिए कि साधु यादव का फैक्टर भी गोपालगंज में काम नहीं किया है और गोपालगंज के लोगों ने जिन मुद्दों पर चुनाव दिया, वो मुद्दे इसमें बदलाव के भी थे और इसमें मुद्दा सुभाष सिंह भी थे। सुभाष सिंह की व्यक्तिगत छवि भी बहुत अच्छी थी और गोपालगंज के लोगों ने इस बात को भी स्वीकारा। इस बार उन्हें भी इस वजह से समर्थन मिला है। लेकिन देखिए, सिंपैथी वोट बहुत मायने रखता है। आप सिंपैथी वोट की जब बात करते हैं तो Tejashwi Yadav को वो भी याद होगा कि कैसे कुशेश्वर स्थान में उनकी हार हो गई। कुशेश्वर में तो पूरी तैयारी Tejashwi Yadav ने कर ली थी और जब नतीजे आए, वो नतीजे भी लगातार अंत तक बता रहे थे, बहुत टसन वाली लड़ाई है। लेकिन गोपालगंज में इस बार बीजेपी ने वो गेम खेला है। भाजपा ने सुभाष सिंह की पत्नी कुसुम देवी को चुनावी मैदान में उतारा और कुसुम देवी इस बार पूरे माहौल बना दी। हाँ, इतना समझ लीजिए, कुसुम देवी का जो इस बार वोट मांगने का अंदाज था, वो कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के चेहरे पर नहीं, अपने पति के छवि पर वोट मांगती नज़र आई। और गोपालगंज की जनता को कहीं ना कहीं ये चीज़ें भाई, लेकिन आपको फिर बता रहा हूँ, गोपालगंज की राहें Tejashwi Yadav के लिए थोड़ी मुश्किल ज़रूर है, लेकिन आज जो वोटिंग के आंकड़े बता रहे हैं, वो ये समझने के लिए स्पष्ट है कि तेजस्वी यहाँ भी अब बल्ले बल्ले कर सकते हैं। इक्यावन दशमलव चार पांच फ़ीसदी वोटिंग हुए हैं गोपालगंज में। Gopalganj की जो वोटिंग के आंकड़े हैं, वो इस बात के संकेत हैं कि गोपालगंज में भी खेला हो सकता है। गोपालगंज में आप ये नहीं कह सकते हैं कि यहाँ बीजेपी का कमल जलेगा ही और सिंपैथी के नाम पर लोगों ने वोट ही किया है। और देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि गोपालगंज में वैश्य समाज के लोग भाजपा के खिलाफ हो गए, एक दो नहीं बल्कि बड़ी संख्या में। जो यादव थोड़ा टूट रहे थे, Tejashwi Yadav के जो कोर वोटर माने जाते हैं, हालाँकि कुछ यादव टूटे ज़रूर है वहाँ पर साधु यादव के नाम पर, तो वहाँ से यादवों को जो तोड़ा गया वो कहीं ना कहीं एक और बीजेपी के जो कोर वोटर थे वैसे समाज के लोग, उन्होंने काम बना दिया मोहन गुप्ता के आ, समर्थन में आकर। हमने देखा गोपालगंज में कि मोहन गुप्ता के समर्थन में पूरे वैसे समाज के लोग हैं। लिहाजा आप ये भी समझ सकते हैं कि बहुत ही टसन वाली लड़ाई है, पलड़ा वहाँ बराबर है, आप किसी को नहीं कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले Mokama के मैदान में अब लिए चलते हैं। Mokama में क्या हुआ, देखिए मोका Mokama में कितने वोटिंग हुए आपको फिर से दिखा रहा हूँ। Mokama में जो वोटिंग हुआ आप देख सकते हैं, चुनाव आयोग की ओर से जानकारी दी गई, तिरपन दशमलव चार पांच फीसदी तिरपन दशमलव चार पांच फीसदी वोटिंग Mokama में हुई। Mokama की आप अगर पृष्ठभूमि देखें तो आप साफ तौर पर समझ सकते हैं कि बाहुबलियों का गढ़, जहां हमेशा बाहुबली ही जीतते रहे हैं, और इस बार की लड़ाई भी कुछ ऐसी ही थी। इस बार बाहुबली नहीं बल्कि बाहुबलियों की पत्नी मैदान में उतर गई। वहां मुकाबला आरजेडी वर्सेज बीजेपी के बीच था। आरजेडी की नीलम देवी, अनंत सिंह की पत्नी बाहुबली अनंत सिंह, जो 2020 के चुनाव में आरजेडी के टिकट से लड़े जीत गए, उससे पहले निर्दलीय लड़े जीत गए, जेडीयू के टिकट से लड़े जीत गए, उस अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी चुनावी मैदान में उतरी तब जब अनंत सिंह की विधायकी खत्म हो गई। देखिए, अनंत सिंह के बारे में आप जान रहे हैं, बड़े नेता हैं, बाहुबली नेता हैं, और अनंत सिंह के बारे में कहा जाता है कि वो छोटे सरकार हैं। तो Mokama में क्या होगा? लल्लन सिंह जेडीयू के कैंडिडेट थे। देखिए, Mokama में सबसे बड़ी बात जेडीयू के लिए एक, माफी चाहता हूं, बीजेपी के लिए एक फायदे की चीज ये रही कि जेडीयू से लल्लन सिंह को लाया। लल्लन सिंह ने हमेशा Mokama के लोगों की सेवा की, जेडीयू के कैंडिडेट होने के हैसियत से कि वो अगली बार 2025 के चुनाव में चुनाव लड़ जाएंगे। और लेकिन यहां हुआ अचानक खेला बदला, नीतीश जी चले गए वहां महागठबंधन में, और बातें तो बन नहीं रही थी नीलम, नीलम सिंह के नाम पर, लेकिन Tejashwi Yadav ने साफ कर दिया कि यह हमारा सिटिंग सीट है और यहां से हम अनंत सिंह की पत्नी को ही उतारेंगे। और अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी मैदान में उतरी। बीजेपी ने तुरंत लल्लन सिंह को बुलवा लिया अपने पार्टी में और लल्लन सिंह की पत्नी सोनम देवी को मैदान में उतार दिया। देखिए, यहां पर जेडीयू के कुछ वोटें गई हैं उधर, जेडीयू के वोट भी बीजेपी के ओर गई हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Mokama के यादव टूटे नहीं हैं। Tejashwi Yadav के अंतिम रैली के बाद, जो Tejashwi Yadav ने आ, कल दो रैली किया Mokama में, उस रैली के बाद Mokama के यादव एकजुट हो गए हैं। भूमिहार समाज के 60% लोग नीलम देवी के समर्थन में वोट किए हैं। फिर से कह रहा हूं, 60% के लोग। देखिए, यादव और भूमिहार वहां के बाजीगर हैं, बाजीगर बनाते हैं, Mokama का किंग चुनते हैं, और इस लिहाज से आप समझ लीजिए। अब सीधे exit poll, exit poll की बात कर लेते हैं। देखिए, बिहार में विधानसभा के दो सीटों पर हुए उपचुनाव के exit poll की बात करें तो महा exit poll कहता है कि Mokama से आरजेडी चुनाव जीतेगी। यह बड़ी खबर आपको देना exit poll के माध्यम से। Mokama में आरजेडी का पलड़ा भारी है तो Gopalganj में लड़ाई बहुत टसन वाली है। Gopalganj की लड़ाई बेहद दिलचस्प हो चुकी है और Gopalganj के मुकाबले को जीतने के लिए Tejashwi Yadav ने जो पसीने बहाए, Gopalganj के मैदान में उतरकर Tejashwi Yadav ने जिस तरीके से भाषण दिए, जिस तरीके से Tejashwi Yadav ने दावा किया और कहा कि हमारा गृह जिला है, हमारा घर है, और जाहिर तौर पर Tejashwi Yadav का घर है भी, फुलवरिया के लाल हैं Tejashwi Yadav, और उन्होंने लालू प्रसाद यादव के नाम पर भी वोट मांगे, वो कहीं ना कहीं एकत्रित किया लोगों को, और जो यादव वोट टूटे थे वो भी Tejashwi Yadav की ओर गए। तो लिहाजा आप समझ सकते हैं Gopalganj की लड़ाई टसन वाली और Mokama की लड़ाई आरजेडी के पक्ष में है। फिलहाल आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।